प्रक्तित्व के हाथ से जो स्वयम सत्य के प्रतीक हैं, जो स्वयम आगे बढ़कर कहते हैं कि नेशन कम्स फस्ट अर्थात राष्ट्र सर्वोपरी और अब देहन होगा उन पुतलों का जो प्रतीक हैं अन्याय का, असत्य का, अधर्म का और करने वाले वो व्यक्तित्व, हमारे माननिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के हाथों से, अब भोगा देहन, उनका जो असत्य को लेकर आगे बढ़ेंगे, लेकिन रोकने के लिए खड़े हैं धर्म के प्रतीक, हमारे माननिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, आए, आनन्द लेते हैं, रावन देहन का, और हाथ उठाकर, गुंजाय मान हो ये, जे श्री राम, स्वयम, ज्यान के प्रतीक और धर्म को साथ लेकर चलने वाले, हमारे माननिये प्रधान मंत्री, श्री नरेंद्र मोदी जी, आज, हम सब के लिए प्रेणा स्त्रोथ बन रहे हैं, द्वारकाश्री राम लीला सोसाइटी के इस रावन देहन में प्रतिभागिता दिखाती है, कि हर जन्मानस तक उनकी पहुँच है, और सब के व्यक्तित्व को वो एकिकार करते हैं, वे धर्म को आगे लेकर चलने के लिए सदैवातुर हैं, और अधर्म का नाश मात्र ऐसे ही व्यक्तित्व के द्वारा होता है, जो स्वयम धर्म का प्रतीक होता है, और धीरे धीरे जब यह बात हर मानस तक पहुँचती है, तो आवाज आती है, जे जे श्री राम, जे श्री राम, जे श्री राम, जे श्री राम, और शाणकरीम, आप सब देखेंगे, किस प्रकार हमारे विज्यई और सर्वुच्यतम राश्ट्र को सर्वुच्य शिखर तक पहुचाने वाले हमारे माननिय प्रधानमंत्री जी किसका देहन कर रहे हैं उनका देहन जो अधर्म के प्रतीक है उनका देहन जो हैंकार के प्रतीक है उनका देहन जो असत्य के प्रतीख है और उनका देहन जो अत्याचार के प्रतीख है अर्थात अधर्म का हमेशा नाश होता है असत्य हमेशा समाप्त होता है और रहेंकार कभी भी कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन सत्य पर कभी भी विजय प्राप्त नहीं कर सकता और आपके हाथ के तालिया जेशेश जेशेश जेशे खीराम जेश्वीराम